Question number 15, the sides of a triangle are in the ratio thirteen is to fourteen is to fifteen and its perimeter is 84 centimetre. Find the area of triangle. देखिए सबसे पहले आप क्या कहें कि let the sides of triangle are thirteen x, fourteen x and fifteen x. ठीक है, तो perimeter जो होता है वो कैसे निकलता है? सारी साइडों को प्लस करके, और साइडें ये रही, तो आप कहेंगे thirteen x plus fourteen x plus fifteen x, और इसको सॉल्व करके निकलता perimeter. लेकिन क्वेश्चन में perimeter दे रखा है, कितना है? 84 सेंटीमीटर। अब देखिए इन सबको प्लस करिए आप, four five nine three twelve two forty two, x की वैल्यू कितनी दे रखी है? 84। एक्स की वैल्यू क्या हो गई? 84 डिवाइड में 42, कट करोगे तो 2 टाइम्स, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई है? 2 सेंटीमीटर। अब देखिए मैं कहता हूं कि ए जो है ना, ए वो फर्स्ट है, ये वाली साइड है जो कि थर्टीन एक्स है। तो अगर मैं x की वैल्यू पुट कर दूं जो कि 2 आ गई है, तो कितना आ जाएगा? 26। फर्स्ट साइड पता चल गई हमें। B की वैल्यू कितनी है? फोर्टीन एक्स, तो 14 में मल्टीप्लाई 2 सेंटीमीटर की, तो कितना हो गया? 28 सेंटीमीटर। ये दूसरी साइड है। और तीसरी क्या है? फिफ्टीन एक्स, यानी कि 15 मल्टीप्लाई 2 सेंटीमीटर, यानी कि 30 सेंटीमीटर। तो तीनों साइड हमें पता चल गई। अब हमें इसका एरिया निकालना है, तो एरिया निकालने के लिए सबसे पहले सेमी perimeter निकालते हैं। वो क्या होता है? One upon two bracket A plus B plus C. तो वन अपॉन टू ब्रैकेट सारी साइड का सम होता है perimeter, जो कि क्वेश्चन में 84 दे रखा था। आप चाहो तो इनको भी पुट करके कर सकते हो। तो वो कितना दे रखा था हमें? 84 सेंटीमीटर। कट करोगे तो कितना आएगा? 42 सेंटीमीटर। तो ये हमारा एस की वैल्यू आ गई है कितनी? 42 सेंटीमीटर।
अब देखिए एरिया ऑफ triangle का फॉर्मूला हीरोन्स फॉर्मूला से क्या होता है? S, S minus A, S minus B और S minus C. Value put करते हैं, एस की वैल्यू 42 है तो 42 माइनस ए, ए कितना है? 26, फिर 42 माइनस बी, बी कितना है? 28, और फिर 42 माइनस सी, सी कितना है? 30। तो 42 तो ऐसे ही रहा, अब इसमें से इसे माइनस करो तो कितना बचेगा? 6 1, फिर इसको माइनस करो तो क्या बचेगा? 4 1, और इसको करोगे तो 12। अब प्राइम फैक्टर्स ले लेते हैं, तो 42 के प्राइम फैक्टर्स करते हैं तो 2 से 21, 3 सेवन जा और 7 वन जा, तो क्या लिखोगे इसको? 2 इंटू 3 इंटू 7। 16 के करोगे तो 2 8 2 4 2 2 2 1, तो कितने आए, कितना आया? 2 into 2 into 2 into 2। 14 के करोगे अगर तो 2 7 और 7 1, यानी कि 2 इंटू 7, और 12 के करोगे तो 2 इंटू 2 इंटू 3। ठीक है, तो ये हमारे क्या आ गए सारे फैक्टर्स। अब पेयर बनाते हैं, काउंट करते हैं 2 कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, तो कितने बाहर आएंगे? 4। 3 काउंट करो कितने हैं, तो 1 और 2, तो हम एक बार लिखेंगे 3 को, और 7 कितने बार है? सिर्फ 2 बार, तो 1 बार लिखोगे आप। तो 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16 और 3 7 जा 21, तो 21 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 16 और 32, 6 3 3, तो हमारा आंसर क्या आया है? 336 cm square. यही उसका क्या है? एरिया। तो I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।